नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर संदीप साहू और आज हम बात करेंगे पपीता की। यह बहुत ही स्वादिष्ट और बारह महीने आसानी से मिलने वाला फल है। यह हमारी सेहत के लिए लाभदायक होता है और इसमें पोषक तत्वों के साथ साथ कई औषधीय गुण भी होते हैं। पपीता खाने से इम्यूनिटी भी बढ़ती है। पपीता में vitamin A, vitamin B complex, vitamin C, vitamin E और विटामिन के भरपूर मात्रा में होते हैं। इसके साथ ही इसमें कई मिनरल्स जैसे कि कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, पोटेशियम इत्यादि होता है। काफ़ी अच्छी मात्रा में खासकर सॉल्यूबल फाइबर्स होते हैं। papita khane ke fayde. इसमें हाई फाइबर्स होने के कारण यह पाचन तंत्र को दुरुस्त रखता है और कॉन्स्टिपेशन की समस्या को ठीक करता है। इसमें पेपेन नामक एंजाइम होता है जो प्रोटीन को पचाने में मदद करता है। इसलिए जो नियमित रूप से मीट खाते हो या जिन्हें पाचन संबंधी कोई समस्या हो उन्हें रेगुलरली पपीते का सेवन करना चाहिए। 100 ग्राम पपीता खाने से लगभग 32 किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है। इसलिए जो अपना वजन कम करना चाहते हैं या जिन्हें मोटापा है उन्हें सुबह या शाम पपीते का सेवन अवश्य करना चाहिए। यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, साथ में इसमें लाइकोपिन नामक पदार्थ होता है। ये दोनों मिलकर कैंसर सेल को कम करने में सहायक होते हैं। इसलिए जो कैंसर के रोगी हैं उन्हें नियमित रूप से पपीता खाना चाहिए। लाइकोपिन और विटामिन सी होने के कारण यह हार्ट को भी हेल्दी रखता है। यह बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करके गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है। शुगर के मरीज भी कम पका हुआ कम मीठा पपीता थोड़ी मात्रा में खा सकते हैं, यह उनके लिए लाभदायक होगा। पपीते में बीटा कैरोटीन, विटामिन ए की अच्छी मात्रा होने के कारण पपीता खाना आंखों के लिए भी फायदेमंद होता है। पपीता खाने से स्किन भी स्वस्थ और चमकदार बनती है। अगर आप अपने चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो चाहते हैं तो फेस वॉश करके एक अच्छे से पके हुए पपीते को मैश करके अपने चेहरे पर 10 मिनट के लिए लगा लें, फिर सादे पानी से धो लें। इसके आपके चेहरे में निखार आ जाएगा, आपकी चेहरा चमक उठेगा। यह डेड स्किन को निकालता है और झुर्रियों को भी कम करता है। इसके इस गुण के कारण इसका उपयोग आजकल ब्यूटी प्रोडक्ट्स में काफ़ी मात्रा में किया जा रहा है। पपीते में प्राकृतिक रूप से एस्ट्रोजन हार्मोन पाया जाता है। इस कारण जिन महिलाओं को रेगुलर पीरियड्स नहीं आते हैं या जिन्हें पीरियड्स के समय काफ़ी दर्द होता है उन्हें पपीता खाने से काफ़ी लाभ मिलता है। इसमें एस्ट्रोजन होने के कारण ही गर्भवती महिलाओं को इसका सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि गर्भवती महिला अगर पपीता खाती हैं तो पपीता खाने से उनका प्रोजेस्ट्रॉन लेवल डाउन हो जाता है, जिससे गर्भपात या मिसकैरेज का खतरा होता है। इसलिए गर्भवती महिलाओं को पपीता खाने से बचना चाहिए। जिन लोगों के खून में प्लेटलेट्स की कमी हो उन्हें पपीते की पत्ती का जूस बनाकर पीना चाहिए। इससे प्लेटलेट्स की संख्या में इजाफा होता है। दिन भर में 200 से 250 ग्राम से ज़्यादा पपीता नहीं खाना चाहिए। इससे ज़्यादा पपीता खाने से आपके पेट में दर्द या पेट में ऐंठन की समस्या हो सकती है। किन्हें पपीता नहीं खाना चाहिए। गर्भवती महिलाओं और एक वर्ष से छोटे बच्चों के लिए पपीते का सेवन ठीक नहीं होता है। जिन्हें दस्त हो रहा हो उन्हें भी पपीता नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा जो ब्लड पतला करने वाली दवा जैसे एस्पिरिन या वारफेरिन ले रहे हों उन्हें भी पपीता नहीं खाना चाहिए, क्योंकि यह एस्पिरिन और वारफेरिन के पोटेंसी को बढ़ा देता है। आज के लिए इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। अगर जानकारी पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।